सु स्वागतम गाईज वलकम बैक तु दे चैनल तो टाइगर एक्स क्रेन के निव एपिसोड में आप सबका स्वागत है अगर आपने पिसला एपिसोड नहीं देखा जिसको हमने अल्रेडी एक्स्प्रेन कर रखा है तो जाके उसे एक बार देख लेना ताकि आपको वीडियो समझ में आ जाए तो एपिसोड के स्टार्टिंग में हम उसी लेडी को देखते है जिसने उस मोस्टल को पूरी तरीके से मार दिया था जिसको देखते हुआ पर इंपिरियल गार्ड्स एकदम से स्वाप हो गए थी अब वो लेडी केन लगती है आगी का रास्ता पूरा साफ है तो तुम लोग डाइरिकली अब जा सकते हैं वैसे भी मेरा दोसरा खाम है इत्ता केती हुए हम देखते ही वो लेडी वाँ से चली गई थी वही पर दोचे तरफ हम उन्जी को देखते हैं जिसके पेरों में पत्तर था और वहाँ पे ठेले गारी को पकड़ती हुए आगे बढ़ रहा था जिसमें यहाँ पे ग्रैंड मास्टर और कुइन बेटे हुए थे को इन केने लगता है मास्टर हमें तो डायरेक्ली अब यहाँ पे इंपिरियल सिटी में जाना चाहिए क्यूंकि रेड पॉल को बाहर निकालना हुए उन्जी के बोडी से यह बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है तो आखिरकार हम यहाँ पे बबाव टाउन में क्यों जा रहे है तभी हम देखते हूँ वहाँ पे ग्रैंड मास्टर केने लगते हैं बबाव टाउन में मेरा एक पुराना दोस्त है तो उसको मिलने के लिए तो जाना ही है और वैसे भी सबने इतना ज़दा टाइम ले लिय तो मैं भी अगर कुछ दिन ले लेता हूँ तो क्या ही जाएगा अब हम देखते हूँ वहाँ पे ग्रैन मास्टर अपने चोटी से वहाँ पे हुंजी के सर पे मारते जिसको देखके हुंजी बहुत ज़्यादा गुशा हो गया था और हो केन लगता है ओल्ड ब्रस कहीं के यह आपर आखिरकार मेरे पेरू में यह पत्तर क्यों लगाए गये और मैं यह क्या कर रहा हूँ वह हम देखते ग्रैन मास्टर केन लगते इससे यहाँ पे तुमारी की इनर्जी प्यूरिफिकेशन होगा एज टीचर मुझे तुम्हें सब को सिखाना है तो यह करना ही है अब ह हम देखते उसकी बाते सुनके वहाँ पे ग्रैन मास्टर बहुत ज़्यदा गुसा हो गया था और हम देखते हो आपर फिर से उन्जी को पिरते हुई केने लगते आखिरकार यह तुम कैसी बाते सोच रहे हो ने मास्टर के बारे में ऐसा कोई सोचता है अब हम देखते मुझे यहाँ पर धक्का दे के क्यों ले जाना पड़ा है इसका यहाँ पर कल्टिवेशन से क्या लेन देन अब हम देखते हो उसकी बाते सुनके ग्रैन मास्टर वाँ पर क्रीपी सा इस्माइल देते हुए केन लगता है गाड़ी को यहाँ पर खीचके ले जाने में कोई भी कल्टिवेशन कुछ नहीं काम बस मैं तो यहाँ पर ठक गया था तो मुझे चलने का मन्नी हो रहा था उनकी बाते सुनके दूसी तरह उन्जी को गुसा आते हुए वहाँ पर उस गाड़ी को पूरी तरीकी से फेक देता है और हो केन लगता है बुट्टे मुझे से यहाँ पर खाम करवा रहे हो अब हम देखते हुए वहाँ पर ग्रैंड मास्टर को गुसा आ गया था इतना ही नहीं उसे तो वहाँ पर संगली मॉस्टर्स के हातों पिटवाते है और उसी वहाँ पर ठंडे पानी में भी रख देता है इतना ही नहीं बिचारे हुँझे के साथ में तो यहाँ पर नाइंसाफी हो जाता है क्योंकि उसे पाहर चड़वाने लगते हैं और वो दोनों वाँ पे बेट रहे थे बिचारा हुझे नीचे गिर जाता है और वो केन लगता है कुईन मुझे बचा लो बट हम देखते कोई उसके हेल्प नहीं गड़ता बिचारे खा मुझे पत्तर में टक्रा गया था अब हम देखते जैसे तैसे करके बबाओ टाउन में पहुच गए थे मतलब कि बबाओ सिटी में अब हम देखते हैं वहाँ पे कुईन और हुझे आगे की तरह बढ़ रहे थे तब ही वहाँ पे कुईन के पास में एक लिटर आता है और हुझे लगता है तुमने यहाँ पे जिस परसन को डोडने के लिए कहा था उसको हम डोड रहे हैं बट अब हम देखते हैं कुईन की बाते सुनके वहाँ पे उन्जी इमोस डल हो गया था और हुझे लगता है मैंने तुमारे बारे में कितना बुरा बला सोचा था बर तुम तो यहाँ पे कितने अच्छे निकले आज से तुम मेरे बेस्ट ब्रेंड हो मैं यहाँ पे आख से पानी से सबसे लड़ने के ने तैयार हूँ तुमारे लिए अब हम देखते हैं उसकी बाते सुनके वहाँ पे दूसरी तरफ क्विन भी चुपचप आगी की तरफ बढ़ने लगता है और उन्जी उसके पीछे जा रहा था अब हम देखते हैं वहाँ पे क्विन केने लगता है सबसे पहले तो हमें यहाँ पे डीमन मास्टर इनको डूढ़ना होगा और उनके पास में जाना है ताकि आप यहाँ पे मैजिकल वीपन को बना सकें यहाँ पे पूरे फूलों केंडम के लिए मैजिकल वीपन बनाते हैं मत्त क्यों मैजिकल ब्रोसेस बट यहाँ पे उनको यहाँ पे मना पाना बहुत ज़दम उसके लिए यह तो यहाँ पे तुमारे उपर भर बढ़ता है कि तुम उन्हें मना पाते हो या नहीं अब हम देखते हैं वो लोग वहाँ पे मिंसर के अंदर आगे थे जहाँ पे एक सर्वेंट केन लगती है पेरी आगी के वाले सीट में बेठी है तब हम देखते हैं वहाँ पे कुईन केने लगता है मैं उन्हें अभी डिस्टरब नहीं करना चाहता है फाइट खतम होने के अब हम देखते हैं वो लोग वहाँ पे उस फाइट को देखने के लिए दोनों वहाँ पे खड़े हो गए थे तब ही वहाँ पे ग्रैंड मास्टर बाहर आते हैं और वो केले लगता है अभी के टाइम में यहाँ पे डीमन मास्टर्स तो बस यहाँ पे फाइटिंग टूल जैसे हो गें दूसरों का मन already इंटर्टेंड करने के लिए पैंसा कमाने के लिए तब हम देखते हुआ पे आपे होस्ट अनौन्स करता है कि अब इस फाइट को याँपर हम स्टार्ट करेंगे लोग वहाँ पिर चिलाने लगते जल्दी करो जल्दी करो तब हम देखते हैं पर होश्ट केने लगता है यहाँ पर के रूल्स बहुत ही आसान है, सबसे पहला रूल यहाँ पर कोई भी किसी तरीकी का मैजिकल विपन्स का यूज नहीं कर सकता फाइट करने के लिए, और दूसरा रूल यहाँ पर अगर आगे बाला हर मानता है और यहाँ पर अपनी जान की भेग माँकता है तो तो यहाँ पर वो जीत जाएागा वजपना वो नहीं जीतेगा ओर हम देखते हूँ ऐसे रूल बतारा था अब हम देखते हैं उन दोनों के दर्मियान वहाँ पर फाइट इस्टार्ट हो रहा था जिसको देखके दो चितर वहाँ पर उनजी केने लगता है तो फिरकर यह लोग लड़ क्यों रहे तब ही वहाँ पर कुईन केने लगता है अलग अलग जगे से बोन्टी विजाट आता है जिनका यहाँ पर में पर पोजी फेरी से अपने लिए मैजिकल विपन बनाना है अब हम देखते हो वहाँ पर उन जी केन लगता है अगर विपन तो यहाँ पर फायट क्यों करना इसका क्या लेना देना तब भी वहाँ पर ग्रैंटमास्टर केने लगता है यहाँ पर फेरे ही मैंय की विपन बनाने की स्किल बहुत जड़ा अमेजिंग है बट यहाँ पर उप धेंध देखना अच्छा लगता है तो जब तक यहाँ पर देखती तब तक वो किसी के लिए विपन ही नहीं बनाती अब उनकी बाते सुनके वहाँ पे उनजी केन लगते तो फिर अगर मेरी लिए मैजिकल विपन बनाना है तो मुझे भी यहाँ पर वाइट करना पड़ेगा अब हम देखते हैं वहाँ पे कुईन के पास में चला गया ओर वह किन लगता है बिग ब्रधर तुम मेरी हेलप करोंगे ना तब भी वहाँ पे क्वीन केन लगता है मैं नहीं करता तब भी हम देखते हैं वहाँ पे उन्जी केन लगता है एक बाय दूसरे बाय को ऐसे ट्रॉबल में क्या से छोड़ सकता है तुम यहाँ के सबसे बड किरमना लो तुमने यहां पर रेट पल को खाया है तुमने बला एक ठीप की हेल्फ क्यों करूँ तो भी हम देखते हो जी गुस्ते में केन लगता है तुम देखते जाओ यहां पर फेर ही में मेरे लिए वीपन जुरूर बनाएगी वीपन दोचे तरफ हम उन दोनों के टैक कर देता है वो बंदा भी करता है बट वहां पे उस बड़े वाले बंदे खाटेक पाउपूल होने की वज़े से वो बंदा हार जाता है इसको देखते वहां पर ओस्ट आनौंस करता है कि बड़ा वाला बंदा जीज़ गया जिसको देखके उन्जी केन लगता है कितना ज़ता पाउप फुले आकिरकार इसको मैं क्या से हराऊंगा तभी वो सोचने लगता है मैं यहाँ पे कुईन के आगे खुद नहीं हार सकता मैं जीतूंगा यह पे दो चितरों में एक बंदे को देखते हैं जो कि यहाँ पे टाइगर स्रॉप का सस्ता कौपी लग रहा था जो वहाँ पे एक्सन दिखाने लगा था उसके आगया के बड़ा वाला बंदा एक ही पंच में उसे ढेड़ कर देता है अब हम देखते हैं एसी हो वहाँ पे बहुत जदर लोगों को हराता जाता है जिसको देखिए उन जी केन लगता है मैं नहीं जीत पाऊँगा तब ही हम देखते हुआ एक बच्चा आ गया था जोगी यहाँ पर उन्जी के उमर खाता इसको देखके बता निगा जिन लड़का या लड़की है कि खुद कन्फोज हो गया अब हम देखती हो वहाँ पर उस बड़े वाले को चैलेंज करता है अब वहाँ पर बड़ा वाला बंदा उसके उपर अटेक करता है अब हम देखती हो यह सब को सोच रहा था तब हम पर ग्रैंड मास्टर उसे पकड़ के मेदान में फेक देते है अब हम देखते हो उन्जी जैसे उपर देखता है उसके आगे वही बंदा होता है इसके साथ एपिसोड खतम आज यहां पर दो या तीन सीरीज में एक्स्पिलेन करूंगा न्यूँ तो उसको भी तपट कर देना थैंक वाचिंग बावेस्यों अगेन